Click on subscribe button and then press the bell icon. Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel jobs career education में। और जैसा कि आप सभी को पता है, this is my second channel. तो आपने अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन ज़रूर दबा दो ताकि आप कोई भी वीडियोस नोटिफिकेशंस मिस ना करो और आपको टाइमली सारे वीडियोस मिलते रहें। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, कोल इंडिया का examination round round the corner है फरवरी लास्ट वीक में। तो काफ़ी व्यूअर्स ने मुझसे रिक्वेस्ट किया था मेरे पहले YouTube channel government PSU jobs India पे कि सर एक वीडियो बनाए जिसमें प्री एम्प्लॉयमेंट मेडिकल एग्जामिनेशन के बारे में जानकारी दें कि कैसे टेस्ट होते हैं, क्या-क्या कवर होता है। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कोल इंडिया एग्जामिनेशन करीब है, तो मैंने कोल इंडिया का ही ये डॉक्यूमेंट लिया है। मैं आपको लास्ट पेज दिखाता हूँ ताकि आपको पता चले ऑथेंटिक है। तो जैसा कि आप देख रहे हो, ये जो डॉक्यूमेंट है मेरे पास पीडीएफ का, ये पूरा प्री एम्प्लॉयमेंट मेडिकल एग्जामिनेशन के बारे में दिया हुआ है कोल इंडिया के। तो जिसमें लास्ट पेज में मैं दिखा रहा हूँ ताकि आपको यकीन हो जाए ये कोल इंडिया का ही है। तो जैसा आप देख रहे हो, first point, the chairman C I L that is Coal India Limited and C M Ds of subsidiary companies may relax the provisions of any of these rules in exceptional circumstances. Third point देख लो, these rules can be withdrawn at the discretion of CIL, मतलब कोल इंडिया लिमिटेड। तो ये आपको मैंने यकीन दिलाने के लिए बता दिया है। अब हम लोग इस डॉक्यूमेंट को पूरा अच्छे से एनालाइज करेंगे। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए, इसमें प्री एम्प्लॉयमेंट मेडिकल एग्जामिनेशन के बारे में दिया हुआ है। जैसे कि मैं आपको पूरा बताता हूँ स्टेजेस। सबसे पहले आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है, उसमें से जो लोग शॉर्ट लिस्ट होते हैं स्क्रीनिंग के बाद based on the merit list, उनका फिर इंटरव्यू होता है। इंटरव्यू में जो सेलेक्ट हो जाते हैं that is the final selection. उसके बाद आपका प्री एम्प्लॉयमेंट मेडिकल एग्जामिनेशन होता है। तो जो लोग मेडिकली फिट पाए जाते हैं उन्हीं का पूरा एब्जॉर्प्शन हो जाता है, उनका एम्प्लॉय आईडी क्रिएशन वगैरह होता है, वो परमानेंट हो जाते हैं। तो फिर हम देखते हैं कि क्या क्या है इसमें। तो पहला पॉइंट देखिए, pre employment medical examination will be done for all new appointees. चाहे वो किसी भी लेवल का हो, एंट्री लेवल हो, मिड लेवल या टॉप लेवल, सबका प्री एम्प्लॉयमेंट मेडिकल एग्जामिनेशन होता है। या तो कंपनी अपनी कंपनी मेडिकल ऑफिसर से कराती है, नहीं तो आ, कुछ बोर्ड, मेडिकल बोर्ड होता है जो कि चीफ मेडिकल ऑफिसर डिसाइड करता है। तो मेडिकल एग्जामिनेशन में काफ़ी स्टैंडर्ड्स हैं, बेसिकली फिजिकल स्टैंडर्ड्स डिफाइन किए गए हैं कि फिजिकली क्या क्या क्राइटेरिया इनमें होने चाहिए। तो हम देखते हैं, अगर आप देखो मिनिमम फिजिकल स्टैंडर्ड जो है पॉइंट ए अगर आप देखें, Minimum physical standard for all classes of employees directly connected with coal mining, geological survey, mechanical, electrical, electronics, open cast personnel, mining, trainees, authorized drivers and watch and ward employees etcetera. इन सब के लिए सब चेक होता है। मेन बात यह है कि candidate should be in sound mental and physical health, और उसमें कोई फिजिकल डिफेक्ट नहीं होना चाहिए या मेंटली फिजिकली कि उसका जो particular day to day work है उसमें वो हिंड्रेंस हो या उस वो ढंग से नहीं कर पा रहा है, ऐसा कुछ दिक्कत नहीं होना चाहिए। He should be grossly over, he should not be grossly overweight और अंडरवेट। ज़्यादा वेट, बहुत ज़्यादा वेट भी नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला दुबला भी नहीं होना चाहिए, ऑप्टिमम होना चाहिए। उसके बाद आपका hearing must be good and there should be no progressive disease affecting hearing. मतलब सुनने की शक्ति आपकी एकदम सही होनी चाहिए, कुछ ऐसी बाधा नहीं होनी चाहिए, आपको सब कुछ सही सही सुनाई दे। अगला आपका स्पीच, जो आप बोलते हो, बोलने में जो स्टैमरिंग है अगर वो मॉडरेट डिग्री की है तब वो चलेगी। अगर लेकिन आपका स्टैमरिंग कुछ ज़्यादा ही है कि आप समझा नहीं पा रहे हो, आप जब बोलते हो तो लोग समझ नहीं पाते कि बंदा बोल क्या रहा है, तो वो काफ़ी that can be means आपके लिए सही नहीं है, माइट बी वो सिलेक्शन में uh, आपको बाधा उत्पन्न कर सकता है। अगला क्राइटेरिया है चेस्ट मेजरमेंट। तो जो आपका छाती पूरा है, मतलब जब सांस ले लेते हैं तो छाती का जो गर्थ है, अगर इसको आप ऐसे समझो, गर्थ मतलब जो होता है जैसे कि अगर सर्कल है तो सर्कल का सर्कमफेरेंस, तो आपकी बॉडी को अगर सिलेंडर माने तो गर्थ, तो उसका जो गर्थ है यानी कि वो मेज़र करते हैं दो केस में। अगर आपने पूरी सांस ले ली है तब क्या गर्थ का लेंथ है, और अगर आपने पूरी सांस छोड़ दी है तब क्या गर्थ का लेंथ है। तो उसके बेसिस पे इन्होंने हाइट और चेस्ट मेजरमेंट का क्राइटेरिया बनाया हुआ है। अगर आप टेबल में देखें तो लेफ्ट हैंड में आपका हाइट है, राइट हैंड में आपका चेस्ट मेजरमेंट है। तो इसने हाइट दोनों में दिया हुआ है, इंचेस में भी सेंटीमीटर में, और उसी आपको जिस यूनिट में करना है तो मैं सेंटीमीटर यूनिट में डिस्कस करूंगा। तो अगर आपकी हाइट 159 से 165 सेंटीमीटर के बीच में है तो उस केस में ऑन फुल एक्सपायरेशन, मतलब पूरी आ, सांस निकालने के बाद आपका 75 सेंटीमीटर का चेस्ट होना चाहिए, और पूरी सांस अंदर लेने के बाद ऑन फुल इंस्पिरेशन आपका 81 सेंटीमीटर का होना चाहिए। ऐसे ही जिनकी हाइट 165 से 173 सेंटीमीटर्स है उनका on full expiration 79 centimetre, on full inspiration 84 centimetre. अगला है अगर आपका 173 से 178 सेंटीमीटर के बीच में है तो ऑन फुल एक्सपायरेशन 81 सेंटीमीटर और on full inspiration 86 centimetre. Next आपका अगर हाइट 178 से 183 सेंटीमीटर के बीच में है तो पूरी सांस छोड़ने के बाद आपका 84 सेंटीमीटर, पूरी सांस अंदर करने के बाद आपका 90 सेंटीमीटर होना चाहिए छाती। अगर आपका हाइट 183 सेंटीमीटर से भी ज़्यादा है तो पूरा सांस छोड़ने के बाद 86 सेंटीमीटर और पूरा सांस अंदर लेने के बाद आपका 93 सेंटीमीटर का पूरा चेस्ट का डायमेंशन होना चाहिए। अगला पॉइंट है कि chest must be well formed, the lungs and heart must be normal, और हार्ट लंग्स नॉर्मल होने चाहिए। आफ्टर 20 हॉप्स और stands and squatting, pulse should return to normal within 3 minutes. कह रहा है कि अगर आपसे मान लीजिए 20 उठक बैठक कराएँ या स्क्वाटिंग कराएँ तो 20 के बाद अगर आप जो एक्सरसाइज टाइप का करा रहे हैं तो 3 मिनट के बाद आपका सब कुछ ये जो हार्ट बीट वगैरह सब नॉर्मल हो जाना चाहिए, मतलब हाफ देर नहीं रहना चाहिए। तो वही चेक करते हैं आपसे, हल्का सा वो हॉपिंग कराते हैं या स्टैंड करके स्क्वाटिंग कराते हैं, फिर चेक करते हैं कि आप हाफ तो नहीं रहे हो, बहुत ज़्यादा हाफ रहे हो तो पता चल जाता है थोड़ा बहुत कि ब्रीथिंग में कुछ इश्यू है या कुछ है। तो there should not be any evidence of और chronic pulmonary, bronchial, laryngeal, valvular disease और ग्रॉस एस्टेरियोस्क्लेरोसिस। तो ये काफ़ी कुछ मेडिकल टर्म्स हैं, आप वो आप कुछ अपने डॉक्टर से मत मीट करके थोड़ा सा और डिसाइड कर सकते हो ये सब क्या है। अगला आपका है ब्लड प्रेशर नॉर्मल होना चाहिए रिकमेंड पोस्चर में। Teeth must be in good order, decayed or broken teeth must be properly stopped or crowned and deficient teeth replaced by artificial teeth wherever necessary. Gums की कंडीशन अच्छी होनी चाहिए, हर्निया नहीं होना चाहिए, there should be no hydrocele, hydrocele नहीं होना चाहिए। In case there is a hydrocele the person may be permitted to get operated within 3 months. हाँ, मान लीजिए किसी को अगर हाइड्रोसील है भी, उसका सिलेक्शन हो जाता है और मेडिकल फिटनेस से पता चलता है कि आपको हाइड्रोसील है, तो आपको 3 महीने का मौका मिलेगा कि आप ऑपरेशन करा के सही हो जाइए और आपने आपको मेडिकली फिट डिक्लेयर कर दीजिए। तो आपका ज्वाइनिंग थोड़ा सा डिले कर देंगे 3 महीने में। तो आपकी जॉब को कोई खतरा नहीं है, बस आपको टाइम दिया जा रहा है कि 3 महीने आप सही होके आ जाइए, आपकी जॉब सिक्योर्ड है। आपका फिर है the limbs, hands, fingers, feet, toes must be well formed. आपका जो लिम्स, हाथ, पाँव, जो टोज वगैरह हैं, ये सब सही होने चाहिए, तो क्योंकि इनसे काफ़ी मतलब चलने फिरने में पता चल जाता है कि कैसा है। तो ये ये सब भी चेक होता है। This this is for the normal people, ये पीडब्ल्यूडी के लिए मैं नहीं बोल रहा हूँ, नॉर्मल पीपल के लिए, दिव्यांगजन के लिए नहीं। Candidate should not suffer from chronic और extensive ulcers, ailments of skin और other system. Subjects of palsy, paralysis, epilepsy are to be rejected. अगर पैरालिसिस है, एपिलेप्सी है, पाल्सी है, तो ये सब सब्जेक्ट्स uh, को रिजेक्ट किया जा सकता है।
अब आते हैं आँखों का नज़र, आपका जो आई स्टैंडर्ड है, जो आपका देखने की शक्ति है, उसके लिए आपका दिया हुआ है बेटर आई का, अगर नेकेड आई मतलब बिना किसी स्पेक्ट्स या कॉन्टैक्ट लेंस के six by twelve, corrected with glass six by six, near vision आपका पॉइंट सिक्स है। और वर्स आई और each eye hypermetropia, naked eye से six by twenty four, corrected eye with glasses six by nine, near vision point eight. कुछ नोटेबल पॉइंट्स हैं जो टोटल मायोपिया है। अच्छा हाँ दोस्तों, आपको काफ़ी जैसे मायोपिया क्या होता है और हाइपरमेट्रोपिया क्या होता है। तो मायोपिया क्या होता है, इसमें आपको दूर का नहीं दिखता, और हाइपरमेट्रोपिया होता है आपको पास का नहीं दिखता। तो अगर आपको मायोपिया है तो उसमें बोल रहा है कि total myopia on the above standard should not exceed minus six dioptre. अब ये डी डी जो है ये डायोप्टर यूनिट होती है, तो जो पावर बोलते हैं आँख की पावर, तो अगर आपका चश्मे का नंबर अगर आपको दूर का नहीं दिखता, अगर आपको दूर को नहीं दिखता तो वो नेगेटिव नंबर होता है। तो अगर आपका माइनस छः तक है तो वो चलेगा, उससे ज़्यादा है यानी कि माइनस सेवन एट तो वो नहीं चलेगा। उसी के बाद आपका आता है मैनिफेस्ट हाइपरमेट्रोपिया, उसमें आपका minus three D in case of total error refraction minus two D. Night blindness और कलर ब्लाइंडनेस नहीं चलेगा। Candidates night vision will be tested to ascertain whether or not he suffers from night blindness. Test should also be done for colour blindness. तो दोस्तों <clears throat> कलर ब्लाइंडनेस का टेस्ट तो एकदम होता ही होता है, तो इसमें आपके काफ़ी टेस्ट ऑनलाइन भी अवेलेबल है कलर ब्लाइंडनेस के। इनफैक्ट अगर आप, आपके पास ऐप्स हैं तो गूगल के प्ले स्टोर में भी काफ़ी कलर ब्लाइंडनेस टेस्ट करने के ऐप्स हैं, तो आप उसमें को डाउनलोड करके टेस्ट कर सकते हो, क्योंकि लगभग वैसे ही टेस्ट होते हैं। आपको कुछ दिखाते हैं उसमें रेड ग्रीन अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट कलर्स होते हैं और आपको चूज़ करना होता है कि आपको कौन सा कलर दिखा, तो उसको आप प्रैक्टिस कर लोगे तो आपको आपका आपको आप ही काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो ये था आपका आई पर्सपेक्टिव से। उसके बाद आपका यूरिन टेस्ट भी होता है। यूरिन में आपका चेक करते हैं कि शुगर कंटेंट कितना है, एल्बुमिन कितना है। तो ये सब आपको मतलब जैसे ही आपका इंटरव्यू में सिलेक्शन हो जाता है, मतलब आप मेनली आपको फिट रहना है, आप अपना फिटनेस बरकरार रखिए, वो सभी इम्पोर्टेंट है। एग्जामिनर्स अपना खुद का डिस्क्रिप्शन लेते हैं to the scope of general physician examination will जज cases on the merits take into consideration. तो मेनली होता है क्या दोस्तों, मैंने मैं खुद आपको बताता हूँ एक्सपीरियंस, जैसे कि जो सारे फिर रिजल्ट्स आते हैं डॉक्टर के द्वारा रिपोर्ट्स में, तो कुछ माइनर माइनर कुछ होता है तो depending upon the job profile, जैसे कि अगर हम बताएँ एच आर फाइनेंस जिनका डेस्क वर्क ज़्यादा है, उनका अगर छोटा मोटा त्रुटि है that can be ignored, doctor उनको परमिट कर देता है अपनी तरफ से रिपोर्ट में। फिर ये एच आर का डिस्क्रिप्शन होता है या मैनेजमेंट का डिस्क्रिप्शन होता है कि कैंडिडेट को लेना है या नहीं लेना है। लेकिन अगर कुछ ऐसी जॉब्स होती हैं जहाँ पे एकदम मेडिकली और फिटनेस फिजिकली फिटनेस में कुछ भी त्रुटि गवारा नहीं करेंगे, तब आपको थोड़ा मुश्किल हो सकती है। और जो रिपोर्ट आती है मेडिकल एग्जामिनेशन की वो कॉन्फिडेंशियल होती है, वो सिर्फ कोल इंडिया के एम्प्लॉयज़ को ही मिला मिलेगी जो करवा रहे हैं, और फिर वो डिसाइड कर लेते हैं बेस्ड ऑन डॉक्टर्स रिपोर्ट कि लेना है या नहीं लेना है। फिर आपका पॉइंट बी में लिखा है minimum physical standard required for recruitment to post other than group A. जिसे हमने ग्रुप ए का देखा था, ग्रुप ए जो सारे अबव थे, अब नीचे का आ रहा है आपका ये ग्रुप ए के अलावा के लिए लिखा है ये। इसमें है कि भाई मेंटल और बॉडली हेल्थ हेल्दी होनी चाहिए, और जिससे कोई परफॉर्मेंस करने में आपका हिंड्रेंस ना हो, ओवरवेट या अंडरवेट ना हो, हियरिंग अच्छी हो, स्पीच में स्टैमरिंग ना हो, वही सब है। चेस्ट में लिखा हुआ है minimum girth minimum girth not less than thirty inches on full expiration and less than thirty two inches on inspiration. बाकी लंग्स साउंड होना चाहिए। सर्कुलेटरी सिस्टम में there should be no evidence of enlargement of heart. हाँ तो दोस्तों मैं ये भी बताता हूँ कि काफ़ी पी एस यूज़ में जैसे आ, मेरा खुद का एक्सपीरियंस भी है और काफ़ी मेरे दोस्त जो हैं पी एस यूज़ में उनका एक्सपीरियंस है, तो आपका अल्ट्रासाउंड भी कराते कराया जाता है। अल्ट्रासाउंड में आपको चेक कर लिया जाता है कि आपके किडनी स्टोन या फिर गाल ब्लैडर स्टोन तो नहीं है। अगर है तो फिर वो रिपोर्ट में अगर आता भी है तो आपको मौका दिया जाएगा कि आप स्टोन निकलवा लें, या फिर आपका जॉब प्रोफाइल इसमें अगर ये हैंडल नहीं करता है तो वो सब रिपोर्ट पे वो बाद में फिर डिसाइड होता है कि लेना है या बंदे को नहीं लेना है। तो फिर इसमें भी जैसे लिखा है there should no hernia, hernia नहीं होना चाहिए, हाइड्रोसील नहीं होना चाहिए, जो ऊपर में कंडीशंस थे वही सब कंडीशंस हैं। और फिर ये आपका एम्प्लॉय सर्विस के हिसाब से आँख का दिया हुआ है। तो मेनली जैसे आप सभी लोग मैनेजमेंट ट्रेनिंग्स का डिसाइड कर रहे हो तो वो ग्रुप ए में आ जाएगा। तो मोटा मोटी रिसेंट का आपका यही है कि देखिए जो मेन टेस्ट होते हैं मैं आपको पूरा बताता हूँ। ये आपका एक गाइडलाइंस था, ये आप ऊपर से नीचे मैं दिखा रहा हूँ। तो मेनली आपका सारा जो बॉडी का चेकअप के लिए सबसे इम्पोर्टेंट है आपका आई चेकअप होगा, आपका विज़न का टेस्ट होगा, उसमें कलर ब्लाइंडनेस का टेस्ट होगा, और आँख के चेकअप में आपका वो आ, जैसे आपका पता ही होगा कि आँख से आपको पढ़वाते हैं, तो आपका पास का पढ़वाएंगे और दूर का पढ़ने को देंगे। आप पूरा पढ़ लेते हो, टेस्ट हो जाता है कि आपकी आँख की पावर कितनी है, उससे पता चल जाता है, और कलर ब्लाइंडनेस से पता चल जाता है आप कलर ब्लाइंड हो या नहीं। उसके अलावा आपका ब्लड टेस्ट होगा, ब्लड टेस्ट में आपका थोड़ा शुगर कितना है, शुगर आपका कितना आ रहा है, आपको डायबिटीज़ वगैरह तो नहीं है। और और ब्लड से काफ़ी चीज़ें पता चल जाती हैं, आपका विटामिन्स का स्टेटस, आपका क्या बॉडी का स्टेटस है, काफ़ी कुछ उसमें टेस्ट ब्लड से ही हो जाते हैं। उसके अलावा आपका काफ़ी पी एस में ई सी जी भी होता है, आपको एक ट्रेडमिल टेस्ट होता है, ट्रेडमिल पे दौड़ाते हैं, फिर उसमें काफ़ी लेवल्स होते हैं, लेवल बाय लेवल स्पीड तेज होती है और उसका इंक्लिनेशन भी बढ़ता है। उसमें फिर देखते हैं कि बंदा हाँफ रहा है कि नहीं हाँफ रहा है या क्या है। उसमें 20 मिनट तक दौड़ाते हैं, पूरा स्टेज पूरा कवर होता है, ईसीजी का एक ग्राफ बन के आता रहता है ट्रेडमिल टेस्ट का। उसके बाद ईसीजी भी आपका होता है, हार्ट बीट का टेस्ट होता है आपका, उसमें कुछ इलेक्ट्रोड्स लगाते हैं, उसका रिपोर्ट जाता है। आपका अल्ट्रासाउंड होता है, आपका एक्सरे होता है कई पी एस यूज़ में। तो ये सब मेनली आपका पूरा फिजिकल फिटनेस टेस्ट होता है, आपकी बॉडी का स्ट्रक्चर सब सही है नहीं है, जो मेजर बॉडी ऑर्गन्स हैं जैसे किडनी है, लंग्स हैं, हार्ट है, और आपका जो हाफना है, हाफ रहे नहीं हो, हार्ट है, सब माइंड, ये सब टेस्ट हो जाता है। क्योंकि बंदे को जैसे मैंने बताया स्टार्टिंग में ही लिखा है कि फिजिकली और मेंटली साउंड होना चाहिए, तो ये सब वो देखते हैं, तो ये सब आपको ध्यान देना है। तो दोस्तों मैंने काफ़ी मेडिकल टेस्ट आपको बता दिए हैं। ब्लड टेस्ट होना ही होना है आपका, अल्ट्रासाउंड काफ़ी पी एस यूज़ में होता है, एक्सरे काफ़ी पी एस यूज़ में होता है। तो आप प्रिपेयर करिए अपनी पढ़ाई के साथ साथ, रिटर्न के साथ साथ अपनी सेहत पे भी ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। आप at least half an hour निकालिए, थोड़ा टहलिए और अपने शरीर पे भी ध्यान दीजिए। मेंटली फिज़िकली फ़िट रहना बहुत ज़रूरी है। तो आपको पढ़ाई के साथ साथ थोड़ा बहुत टाइम निकालना पड़ेगा फिटनेस के लिए भी। तो मैं आप सभी से आशा करता हूँ अपनी फ़िटनेस का ध्यान रखिए, क्योंकि ये भी सिलेक्शन का बहुत बड़ा मुद्दा है। आप हेल्दी रहिए, फिट रहिए, ये मेरी कामना है। और आप इस चैनल पे बने रहिए। ये मेरा दूसरा चैनल है जिसका नाम जॉब्स करियर एजुकेशन JCE है, और इस पर और भी वीडियोस आते रहेंगे। आप सभी से फिर से रिक्वेस्ट करता हूँ, आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, कमेंट कीजिए, वीडियो में प्लेटफॉर्म बनाइए, डिस्कशन कीजिए और अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में, टेलीग्राम ग्रुप्स में इसको शेयर कीजिए और इसको और भी फैलाते रहिए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, बने रहिए। Thank you so much and have a nice day.
Thanks for watching. Do not forget click the subscribe button and hit the bell icon. Like, comment and share. See you next time.